Hello students, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक की CBSE बोर्ड के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज अवेलेबल है इन हिंदी मीडियम, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज। प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं होगी। डेली प्रैक्टिस सेट्स के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, प्रैक्टिस भी करते जाइएगा। ई बुक्स और E-Notes की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भटकिएगा मत। हमारा आज का टॉपिक क्या रहेगा, हम जानने वाले भाई लेवल्स ऑफ Government. Government के लेवल्स क्या हैं। आपको याद होगा कि मैंने चैप्टर ओवरव्यू में जस्ट ब्रीफ दिया था कि थ्री टाइप्स के लेवल होते हैं हमारे गवर्नमेंट के, national, state level, local level. क्यों होते हैं, क्या होते हैं, ये समझेंगे सब हम इस टॉपिक में। आपको क्या करना है, आपको लाइक कर देना है जो मेरे मोटिवेशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जैसे कि मैं हमेशा के लिए कहती हूँ, और शेयर कर देना है अपने क्लासमेट्स को, और कमेंट करके बता देना है कि मैम हम रेडी हैं। करें स्टार्ट, स्टार्ट करते हैं। इससे पहले हमने क्या पढ़ा, लेवल्स ऑफ द Government जानने से पहले अगर आपको याद हो कि जो हमारा पिछला सेशन था उसमें हम क्या पढ़ रहे थे, जो हमारा स्टार्टिंग था चैप्टर ओवरव्यू और इंट्रोडक्शन में, कि गवर्नमेंट क्या होती है, गवर्नमेंट क्या रोल प्ले करती है, ऐसा क्यों करती है, इतनी सारी मैनेज करने का जो जिम्मेदारी गवर्नमेंट ने क्यों ली है। इसलिए ली क्योंकि गवर्नमेंट कहती है कि भाई मैं आपकी लीडर हूँ, वो खुद को लीडर मानती है हमारा, कि मैं आपकी लीडर हूँ, मैं आपके लिए काम करूँगी, तो इसीलिए आप उसके लिए टेंशन मत लीजिए। हमने देखा ना कितने सारे काम जो है गवर्नमेंट हमारे लिए करती है, कैसे कैसे काम, जैसे हम देखते हैं भाई इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड कुछ भी, स्कूल बनवाना, बिल्डिंग्स बनवाना, रोड्स बनवाना, हॉस्पिटल्स बनवाना, हमारी टेरिटरी को क्या करना, हमारी टेरिटरी को क्या करना, प्रोटेक्ट करना, बाउंड्री को प्रोटेक्ट करना, ये सारी चीज़ें देखने करने का काम कौन करती है, हमारी गवर्नमेंट करती है। करती है कि नहीं करती? हमने देखा ऐसा इसलिए करती, क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट खुद को बोलती है कि मैं पीपल जो आप लोग हैं, आप लोग की मैं लीडर हूँ, आप लोग को मेरे पीछे रहना है, मैं आपको प्रोटेक्ट करूँगी। तो सारी चीज़ों को जिम्मेदारी लेने का काम गवर्नमेंट करती है। फिर हमने गवर्नमेंट के कुछ इंस्टीट्यूशंस भी देखे थे। क्या कोई मुझे कॉमेंट में बताएगा कि क्या क्या इंस्टीट्यूशन हमने गवर्नमेंट के देखे थे? एक भी बता दो। हमने तीन एग्जाम्पल देखे थे, उसमें से एक याद है किसी को? तीनों याद है तो बहुत अच्छी बात है, दो याद है बहुत अच्छी बात है, एक याद है तो भी अच्छी बात है। क्या याद है ये बताइए। और जिसने नहीं देखा वो डायरेक्टली सेकंड लेक्चर पे आया है, तो आप क्या करिए, पहला लेक्चर देखिए ताकि आपको ईजिली चीज़ें समझ में आए। ठीक है, क्या क्या देखे थे हमने? सुप्रीम कोर्ट देखा था, हमने क्या देखा था, भारत पेट्रोलियम का एग्जाम्पल देखा था, हमने रेलवे का एग्जाम्पल देखा था। तो ये सारे एग्जाम्पल क्या है, ये सब गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस है। आया समझ में? अब हमारा टॉपिक क्या रहेगा, हमारा टॉपिक रहेगा भाई लेवल्स ऑफ Government, गवर्नमेंट के अलग अलग जो लेवल्स होते हैं। Now that you know that the government is responsible for so many different things, can you think of how it manages to do all these?
हमने ये तो समझ लिया कि गवर्नमेंट बहुत सारी चीज़ें करती है, समझा कि नहीं समझा? जो हमारी गवर्नमेंट है ये हमने समझ लिया है कि रिस्पॉन्सिबल होती है बहुत सी डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों के लिए। अलग अलग चीज़ हमने देखा था, चाहे फूड फैसिलिटी हो, है ना, चाहे एजुकेशन फैसिलिटी हो, चाहे हम लॉ से रिलेटेड फैसिलिटी हो, प्रोटेक्शन से रिलेटेड फैसिलिटी हो, बहुत सारी चीज़ें गवर्नमेंट हमारे लिए करती है, ये हमने देखा। बट आपने ये सोचा कि जो मैनेज करती कैसे गवर्नमेंट, ये सारी चीज़ें मैनेज कैसे करेगी, इतनी सारी चीज़ें, चाहे वो नेशनल लेवल की चीज़ें हो, चाहे छोटे से छोटे लेवल की चीज़ें हो, लोकल लेवल की चीज़ें हो या स्टेट से रिलेटेड चीज़ें हो, ये सारी चीज़ें गवर्नमेंट मैनेज कैसे करती है, ये कभी आपने सोचा है? देखते हैं। The government works at different levels, at the local level, at the level of the state and the national level. जो हमारी गवर्नमेंट है अलग-अलग लेवल पे काम करती है। तो अगर मैं यहाँ पे बना दूं ऐसे आपके लिए, हमारी लेवल्स बना दूं गवर्नमेंट की, तो ऐसे अगर मैं स्टेट लेवल सेकंड, ये हमारी क्या है गवर्नमेंट के लेवल है। देखो लिखा है ना, लोकल लेवल में होती है गवर्नमेंट, स्टेट लेवल में होती है और नेशनल लेवल की गवर्नमेंट होती है। तो यही मैंने आपके लिए बनाया है। ऐसे बॉक्स बना लीजिए आप, ऐसे चार्ट के फॉर्म में भी समझ सकते हैं, इजी समझ में आ जाएगा आपको। ये देखिए ये क्या है हमारी लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट, ये नेशनल लेवल है, ये स्टेट लेवल की होती है और लोकल लेवल की होती है, थ्री लेवल होती है हमारी गवर्नमेंट की। तो इस तरीके से आप देख लीजिए, देखिए अलग अलग लेवल है, नेशनल, स्टेट और लोकल लेवल। देखते हैं, the local level means in your village, town और लोकेलिटी। लोकल लेवल से क्या मतलब समझते हैं, अगर हम इसको अच्छे से बनाएं प्रॉपर तरीके से, यहाँ पे अगर आपने देख लिया लोकल लेवल का क्या बोल रहे हैं, लोकल लेवल के एग्जांपल्स क्या दिए, जैसे आपके कहाँ कहाँ की चीज़ें लोकल लेवल की चीज़ें कह रहे हैं, अगर आपका विलेज से रिलेटेड चीज़ें हैं, टाउन से या लोकेलिटी से, मतलब विलेज, टाउन्स और क्या लिखा है आपकी लोकेलिटी से रिलेटेड, ये हमारी लोकल लेवल की गवर्नमेंट मैनेज करती है। कौन मैनेज करती है? ये हमारी मैनेज करती है लोकल लेवल की गवर्नमेंट। सेकंड हमें बोला है, सेकंड हमें क्या बोला है कि स्टेट लेवल की जो गवर्नमेंट है, इसका मतलब है कि covers an entire state like Haryana और स्टेट, मतलब state affairs, state government, State level manages affairs related to entire state, मतलब सारे स्टेट से रिलेटेड जो भी चीज़ें मैनेज करती है वो करती है स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है। अब थर्ड है हमारी लास्ट जो नेशनल गवर्नमेंट है। नेशनल लेवल, नेशनल लेवल क्या करती है, ठीक है, नेशनल लेवल। अगर नेशनल लेवल गवर्नमेंट की बात करें तो वर्क करती है इंटायर नेशन और कंट्री के लिए। तो मैंने आपके लिए इसलिए बनाया ताकि आपको यहाँ पे वैसे तो रीड करके समझ में आ जाएगा, बट हमें क्या करना है इसमें समझेंगे तो ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा कि लोकल गवर्नमेंट की बात करें तो लोकल गवर्नमेंट क्या देखती है, लोकल गवर्नमेंट देखने का काम करती है कि विलेजेस, टाउन्स, लोकेलिटी से रिलेटेड, मतलब अगर विलेज में कोई इशू हो गया है ना, गांव में कुछ कृषि से रिलेटेड कोई दिक्कत हो गई, पंचायती लेवल का कोई इशू हो गया है ना, कुछ भी विलेज में जो कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, रोड बनना, हॉस्पिटल बनना, स्कूल का, ये जो भी चीज़ें विलेज से रिलेटेड। ऐसे ही टाउन्स में जो हमारे टाउन है, शहर है, वहाँ पे कुछ हो रहा है, लोकेलिटी में कुछ भी सड़क बनना, ये ये सब चीज़ें ये कौन करेगा, ये लोकल लेवल की सरकार करेगी, ठीक है। मतलब आसपास का बिल्कुल छोटे लेवल का ये हमारा करती है लोकल लेवल की गवर्नमेंट। अब नेशनल लेवल की गवर्नमेंट तो यहाँ का काम नहीं करेगी ना कि विलेज में आके काम करेगी, इसलिए यहाँ के लिए अलग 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 ही गवर्नमेंट बना ली है कि कोई टेंशन ही नहीं। यहाँ की भी प्रॉब्लम से भाई प्रॉब्लम तो सब जगह आएगी, ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ लोकल लेवल की प्रॉब्लम है तो स्टेट लेवल पर नहीं आएगी या नेशनल लेवल पर नहीं आएगी। तो लोकल लेवल की प्रॉब्लम जैसे उसमें विलेज हो जाता है, मेरे साथ साथ लिखिए कौन सा कौन सा लेवल हो जाता है, मतलब क्या क्या हो जाते हैं, विलेज हो गया, टाउन हो गया, या आसपास की लोकेलिटी वाली चीज़ें जो लोकल हमारे आसपास की चीज़ों को जो करने देखने के लिए, हाँ ये होती है किसके लिए, लोकल गवर्नमेंट इसके लिए होती है। Then second हम देख रहे हैं स्टेट गवर्नमेंट, स्टेट लेवल की बात करें तो स्टेट लेवल क्या देखती है, मैनेज करती है, manages affairs related to entire state. क्या भाई जो इंटायर स्टेट है, इंटायर स्टेट से रिलेटेड अफेयर्स को मैनेज करती। मतलब जो भी चीज़ें हैं स्टेट में, जैसे अगर मैं बोलूँ एमपी में, पूरे एमपी में कानून लागू करना है, वहाँ के स्कूल सारे ओपन हो जाए, ऐसा कुछ होना है, है ना, स्कूल सारे बंद होने चाहिए, ऐसा मौसम हो गया है ना, या कुछ भी ऐसी चीज़ें, सारी चीज़ें क्या देखते हैं ये हम किस पे देखते हैं भाई, स्टेट लेवल पे। जो भी स्टेट से रिलेटेड कि स्टेट में इतने हॉस्पिटल्स होने चाहिए, ये स्टेट में हॉस्पिटल की कमी है, रोड का प्रॉब्लम है, है ना, एजुकेशन से रिलेटेड कोई चेंज करने इस पर्टिकुलर स्टेट में, तो ये स्टेट लेवल की चीज़ें होती हैं। आया समझ में? अब बात आ जाती है नेशनल लेवल की। नेशनल लेवल मतलब पूरा कंट्री से रिलेटेड, कि पूरी कंट्री में एक ऐसी पॉलिसी, एक ऐसा कानून लाया जाए, चाहे वो लोकल लेवल हो चाहे स्टेट लेवल, मतलब लोकल एरिया से लेके पूरे बड़े लेवल तक के सबको क्या करना है, वो चीज़ फॉलो करनी है। या ये छुट्टी डिक्लेयर कर दी तो नेशनल लेवल पे, या कुछ भी हम वो ऐसे केसेस होते हैं ना कि भारत बंद, तो पूरा भारत बंद, इस टाइप की जो भी चीज़ें ये जो है नेशनल लेवल की गवर्नमेंट करती है। तो लोकल, जो लोकल लेवल की चीज़ें देखती है, जैसे हम देखते हैं विलेज हो गया, टाउन्स हो गया, लोकेलिटी हो गया, स्टेट लेवल जो स्टेट रिलेटेड हमारे अफेयर्स मैनेज करती है। देन हम नेशनल लेवल देखते हैं जो पूरे कंट्री के लिए, पूरे हमारे भारत, जो हमारी कंट्री के लिए काम करती है। आया समझ में? तो ये है हमारे जो है तीन मेन लेवल। एक होता है विलेज लेवल, मतलब sorry local level, then state level, then हमारा होता है नेशनल लेवल। समझ में आया लेवल? तो इसीलिए जो अलग अलग लेवल पे कंट्री आराम से जो है हमारा गवर्नमेंट मैनेज कर लेती है। बेसिकली हमने सोचा था ना कि इतना सारा सब कुछ कैसे मैनेज करती, इसीलिए ही मैनेज करती है। क्यों? क्योंकि अलग अलग लेवल पे बांट रखा है, तो कोई टेंशन नहीं है, सब अपना काम आराम से करेंगे, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। आया समझ में? तो क्या कर दो फटाफट से भाई, लाइक कर दो और चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। लाइक कर दो फटाफट से, कर दिया? चलो okay. Later in this book, you will read about how local level government functions, and when you go into the next few classes, you will learn about how governments function at the state and central level. अभी क्या है, अभी आप सिक्स्थ में हैं, तो बाद की क्लासेस में आप सेवन्थ, एट्थ, नाइन्थ, टेंथ की क्लासेस में ऐसे आप जाएंगे तो आगे जाते जाते आप सारी चीजें पढ़ेंगे। अभी क्या पढ़ रहे हैं, जैसे अभी इस बुक में हम पढ़ेंगे, इसमें बोल रहे हैं लोकल लेवल गवर्नमेंट के फंक्शन पढ़ेंगे। जब आप नेक्स्ट आगे की क्लासेस में जाएंगे, आप स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल लेवल की गवर्नमेंट यानी नेशनल लेवल की गवर्नमेंट के बारे में पढ़ेंगे। हमें क्या बोला था लास्ट में, लास्ट स्लाइड में हमें बोला था ना कि हमें क्या करना है, सारा कंट्री इसका इन चीज़ों का क्या देखना है, मैप देखना है। तो चलो मैप में देखते हैं कि कैसा क्या हमें बताया हुआ है। ये इस तरीके का क्या है, अगर हम बोलेंगे स्टेट गवर्नमेंट तो स्टेट गवर्नमेंट क्या संभालेगी, स्टेट गवर्नमेंट जैसे फॉर एग्जांपल उत्तर प्रदेश है तो उत्तर प्रदेश की स्टेट गवर्नमेंट जो है, तो उत्तर प्रदेश की जो गवर्नमेंट है वो उत्तर प्रदेश का मैटर संभालेगी। अगर ये छत्तीसगढ़ है तो हम बोल रहे हैं स्टेट गवर्नमेंट ऑफ छत्तीसगढ़, तो छत्तीसगढ़ का मैटर संभालेगी। बट हम बात करें कहाँ की, नेशनल लेवल की गवर्नमेंट की, सेंट्रल लेवल की गवर्नमेंट की, तो वो क्या है, पूरा ये जो बाउंड्री जो हमें नेशनल बाउंड्री हमारी दिख रही है, मतलब पूरे इंडिया को संभालने का, यानी उससे रिलेटेड जो भी डिसीजंस रहेंगे ये सब मैनेज करने का काम करेगी कौन, हमारी सेंट्रल लेवल की सरकार। आया समझ में? आया समझ में कि नहीं आया? आ गया ना? आगे बढ़े, चलो।
नोट, एक नोट है उसको देखते हैं क्या है भाई। Telangana became the 29th state of India on the 2nd June 2014 after the reorganization of the state of Andhra Pradesh. भाई बड़ा ही इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, क्या है कि तेलंगाना कब बना था? 29 स्टेट ऑफ इंडिया कब बना था भाई? 22 जून 2014। कब बना था भाई? 2 जून 2014 को तेलंगाना हमारा 29 स्टेट बना था। पहले हम बोलते थे सिर्फ 28 स्टेट्स हैं, 29 हमारे पास स्टेट है, तो उसमें तेलंगाना कब बना था? 22 जून 2014 में बना था एक state. After the reorganisation of the state of Andhra Pradesh, किस स्टेट की रीऑर्गेनाइजेशन होने के बाद भाई? स्टेट ऑफ आंध्र प्रदेश। किसके? ये आंध्र प्रदेश का, यहाँ पे आपको देखेंगे छोटे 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 ऐसे स्टेट हैं, तो यहाँ पे ठीक है इस तरीके का देखिए ये सारे क्या है, ये लोकल ये जो चीजें हैं सब कॉन्स्टिट्यूएंसीज है, एरियाज है ना, उसमें चीजें डिवाइडेड रहती है। तो ऐसे अगर स्टेट के अंदर की भी चीजें देखें तो ये सारा इसमें जो मैप में इतना ज्यादा बारीक तरीके से लिखा है कि एकदम से आपको दिखेगा नहीं, तो इसमें मेंशन है, ठीक है। Since 31st October 2019, the state of Jammu and Kashmir was divided into two union territories, Jammu and Kashmir and Ladakh. अब क्या हुआ 31 अक्टूबर को क्या हुआ कि 31 अक्टूबर 2019 को जो स्टेट था जम्मू एंड कश्मीर, स्टेट था कि नहीं था? एक स्टेट था ना, सुनते थे जम्मू एंड कश्मीर, तो जे एंड के जिसे बोलते हैं, टॉप में हमें यहाँ मिलेगा जम्मू एंड कश्मीर। तो क्या करे भाई, इन्हें टेरिटरीज में बांट दिया, दो यूनियन टेरिटरी बना दिया। हम क्या बोलते हैं, हमारे पास इतने स्टेट हैं, हमारे पास इतनी यूटीज यानी यूनियन टेरिटरीज हैं, तो ऐसे ही कह रहे हैं कि डिवाइड करा दो यूनियन टेरिटरीज में, जिसमें जम्मू कश्मीर अलग है और लद्दाख अलग है, तो ये अलग अलग यूनियन टेरिटरी बन गई, मतलब वन टू ऐसे करके दोनों अलग अलग यूनियन टेरिटरी बन गई। पहले क्या था, क्लियरली लिखा है कि पहले ये भाई स्टेट था, क्या था ये, ये जो था हमारा पहले ही लिखा है कि स्टेट था, अब ये यूनियन टेरिटरी बन गई है। कब? 31 अक्टूबर 2019 को बना दी गई है। तो दो यूनियन टेरिटरी में डिवाइड हो गई भाई, Jammu and Kashmir and second है हमारा लद्दाख। आया समझ में? कोई दिक्कत परेशानी डर समस्या तो नहीं? आगे बढ़े, चलो। तो हमने क्या देखा, हमने ये देखा, एक बार रिकॉल करते हैं लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट। हमने क्या क्या लेवल देखे गवर्नमेंट के? एक थी हमारी नेशनल लेवल की गवर्नमेंट, सेकंड थी हमारी स्टेट लेवल की गवर्नमेंट, थर्ड थी हमारी लोकल लेवल की गवर्नमेंट। लेवल वाइज हम क्यों बांटते हैं? लेवल इसलिए हम देते हैं ताकि सारा सब कुछ काम अच्छे से चले। मतलब अगर नेशनल लेवल का काम है तो अगर लेवल्स नहीं होंगे तो वो लोकल लेवल में कैसे संभालेगी? मतलब लोकल जो इशूज हैं टाउन्स के, विलेजेस के, तो नेशनल लेवल की सरकार कितना क्या देखेगी, स्टेट अफेयर्स भी देखेगी, लोकल जो मैटर्स है वो भी देखेगी, नेशनल लेवल की चीजें भी देखेगी। तो इतना सब कुछ मैनेज करना, यू आल्सो नो दैट कि इतना मैनेज करना not at all possible. So for that क्या ऑप्शन है, we have, we have an option of what, हम क्या करें भाई कि जो है गवर्नमेंट को लेवल्स में डिवाइड कर दें। अब अगर बात करें नेशनल लेवल की तो वो किस लिए होती है? नेशनल जो है पूरी कंट्री के मैटर्स को संभालने के लिए होती है, मतलब जो पूरी इंटायर कंट्री का कुछ बड़ा मैटर हो जो सेंट्रल लेवल का, उसको संभालने का काम करती है नेशनल लेवल की गवर्नमेंट। सेकंड स्टेट गवर्नमेंट, वो क्या करती है? वो स्टेट अफेयर्स, जो स्टेट से रिलेटेड मैटर्स होते हैं उसको सॉर्ट आउट करती है। देन आ जाती है हमारी लास्ट में लोकल गवर्नमेंट, जो जैसे विलेज, टाउन, आसपास की लोकेलिटी के कामों को सुलझाने का, उसके लिए कुछ सॉल्यूशन लाने का या उसके अच्छे के लिए कुछ काम करती है, तो वो होती है लोकल हमारी गवर्नमेंट। तो हमने जो है हमारा टॉपिक था लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट अच्छे से क्या करा, समझा। समझा कि नहीं समझा तो क्या कर दो, लाइक कर दो, फटाफट से लाइक कर दो अगर आपको समझ में आ गया है। सो, इसी के साथ हमारे जो टॉपिक है levels of the government end होता है। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मुझे कमेंट में जानना है कि आपको कैसा लगा, समझ में आया नहीं, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, इसी के साथ ही वीडियो एंड होती है। अगर आप और भी वीडियो के लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन और वेबसाइट से आप देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं जो कि कैसे बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फ्री आपको अवेलेबल है। आप हमें अदर प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। अपना ख्याल रखना है। Thank you so much for watching.